हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं Atomicstructure का एक नया टॉपिक लेके आई हूँ जो बहुत से बच्चों के बीच में एक कंफ्यूजन बना रहता है, डर बना रहता है, उसको मैं आज डील करने वाली हूँ। ठीक है, तो टॉपिक क्या है? Quantum numbers. तो the numbers which give exact या फिर complete postal address of an electron in an atom are called quantum numbers. देखिए, Atomicstructure का जो चैप्टर है ना, ये जनरली एटम के स्ट्रक्चर के बारे में ही है, पूरा जो है पूरा थ्योरी, पूरा चैप्टर उसी पर बेस्ड है। तो ये जो है ना क्वांटम नंबर, एक इलेक्ट्रॉन का ही एक पोस्टल या फिर एग्जैक्ट एड्रेस हम बोल सकते हैं, है जो ये चारों में ही हो सकते हैं। एक एटम के इस चार ही, उम, एड्रेस पे इलेक्ट्रॉन पाए जा सकते हैं, इसी को हम लोग है क्वांटम नंबर बोलते हैं। There are four quantum numbers. पहला है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, दूसरा है एजीम्यूथल क्वांटम नंबर, थर्ड है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर और फोर्थ है स्पिन क्वांटम नंबर। सबको दर्शाया गया है कि प्रिंसिपल को एन से, एजीम्यूथल को एल से, मैग्नेटिक को एम से और स्पिन क्वांटम नंबर को एस से। ठीक है, द तो, तो क्या है कि सारे क्वांटम नंबर आए कहाँ से? तो the first three quantum numbers N, L and M are obtained from the solution of wave function of Schrodinger wave equation. जो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन का जो, उम, सॉल्यूशन था उसको सॉल्व करने से ही, उसके वेव फंक्शन को ही सॉल्व करने से ही हमें साई के थ्री कंपोनेंट्स मिलते हैं, आर, थीटा एंड फाई। तो आर जो था वो रेडियल फंक्शन है, रेडियल वेव फंक्शन है, तो इसका आर के सॉल्यूशन से हमें एन मिला है जो कि है, उम, ये क्वांटम नंबर, ये क्वांटम नंबर का पहला है। और दूसरा है जो थीटा एंड फाई के सॉल्यूशन से हमें एंगुलर वेव फंक्शन मिला है जो कि एल एंड एम है। एंड यहाँ पे हमें आर से हमें प्रिंसिपल नंबर मिल सकता मिला है और थीटा और फाई से हमें एजीम्यूथल और मैग्नेटिक मिला है। ठीक है, अब स्पिन कहाँ से मिला चलिए देखते हैं। वो तीनों तो हमें पता चल गया कि श्रोडिंगर के फाई को सॉल्व करने से, साई को सॉल्व करने से मिला है, लेकिन while the fourth quantum number that is spin quantum number is obtained by study of line spectrum of atoms. तो इस जो फोर्थ जो है ना क्वांटम नंबर, ये हमें स्पेक्ट्रम के स्टडी से मिला है। Two electron have different spin effect, spin directions, either anti clockwise और क्लॉकवाइज। जो इलेक्ट्रॉन के जो होते हैं वो डिफरेंट स्पिन डायरेक्शन होते हैं, एक होता है क्लॉकवाइज में और एक होता है एंटी क्लॉकवाइज में। अच्छा, ये तो हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है ये रिवॉल्व करता रहता है न्यूक्लियस के चारों ओर, बोर ने बताया है। इसके अलावा जो है ना इलेक्ट्रॉन जो अपने एक्सिस पर भी रिवॉल्व कर रहा होता है, इसे हम स्पिन मोशन बोलते हैं। ठीक है, तो एक बार जो है एंटी क्लॉकवाइज में होता है और कुछ कुछ, अ, क्लॉकवाइज में डायरेक्शन में होता है, और इसे हम ऑर्बिटल मोशन भी बोलते हैं। ठीक है, ये क्लॉकवाइज भी होता है, एंटी क्लॉकवाइज भी होता है। ये सारे हमने चार क्वांटम नंबर को देखा है। अब हम एक एक करके सारे क्वांटम नंबर को डील करेंगे। तो पहला क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसे एन बोलते हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इंडिकेट्स या फिर represents the main energy level और ऑर्बिट। किसी मेन एनर्जी लेवल को या फिर मेन ऑर्बिट को ही हम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है कौन से ऑर्बिट में है, कौन से लेवल में है, कौन से एनर्जी के लेवल में है। The value of N is always one two three, जो नेचुरल नंबर है, कुछ भी हो सकता है। वैल्यू ऑफ एन तो वैल्यू ऑफ एन तो वन टू थ्री फोर है और यहाँ पे ऑर्बिट है, अगर वन होगा तो के शेल होगा, जिसे फर्स्ट स्टेशनरी ऑर्बिट बोलते हैं। स्टेशनरी ऑर्बिट बोलते थे नील बोर में, लेकिन अब हम इसे फर्स्ट ऑर्बिट बोलते हैं। और सेकेंड में एल एल या फिर सेकेंड ऑर्बिट, एम शेल या फिर थर्ड ऑर्बिट, एन शेल या फिर फोर्थ ऑर्बिट, ठीक है। ये हो गया हमारा first. It is obtained by solving radial component R, ये तो मैं पहले देख चुकी हूँ, of wave function of Schrodinger wave equation, that is radial component of psi, that is radius, और इसी से हमें ऑर्बिट नंबर मिला है। Information drawn from value of N, तो एन से जो हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलते हैं वो कुछ हमने लिखा है यहाँ पे। The value of N indicates orbit number, ये हमें पता है कि जो एन का जो वैल्यू है वो ही हमें ऑर्बिट नंबर दिखाता है। अगर एन का वैल्यू वन है तो ऑर्बिट नंबर हमारा वन है, टू है तो ऑर्बिट नंबर हमारा टू है। द रेडियस ऑफ ऑर्बिट या फिर stationary orbit is given as, radius जो है उसी तरह से दिया जाता है, ये R N is equal to, इसका मतलब कि radius of orbit N square H square by four pi square M Z square, या फिर अगर हम लोग हर किसी का वैल्यू अगर पुट कर दें तो point five two nine into N square by Z angstrom होगा, ठीक है। आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एन के, जैसे जैसे रेडियस बढ़ेगा वैसे वैसे ही ऑर्बिट बढ़ता जाएगा, तभी तो रेडियस बढ़ेगा ना। जैसे जैसे रेडियस बढ़ रहा है इसका मतलब कि ऑर्बिट बढ़ रहा है, वन टू ऑर्बिट बढ़ रहा है तो रेडियस बढ़ बढ़ रहा है, इस तरह से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और थर्ड क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है हमें कि the energy of orbit can be determined as follows. तो एनर्जी का ऑर्बिट हम डिटरमाइन कर सकते हैं, ये जो एनर्जी का फॉर्मूला है हम जानते ही है, और इस, इसका अगर वैल्यू पुट कर देते हैं हमें तो हम तो हमें मिलता है minus of thirteen point six into Z square by N square electron volt atom. इस तरह से हम जो ये जो एनर्जी है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है। और ये माइनस का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल अगर प्लस कर देते हैं तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है, ठीक है। As the value of N increases the energy of orbit increases, जैसे जैसे एन इंक्रीज करता है तो एनर्जी भी इंक्रीज करता है। ये जो रिलेशन है ये याद करना आपको फ़ायदेमंद हो सकता है, ताकि अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ कुछ टफ टफ क्वेश्चन भी यहाँ से आते हैं जेईई मेंस वगैरह के, और आपके बोर्ड में भी आ सकते हैं। The value of N rises, the velocity of electron revolving in orbit increases. M V R is equal to N S by two pi, V is equal to, ये इसको सॉल्व करने से, सारा कुछ सॉल्व करने से हमें मिल जाता है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो सारा कुछ सिंप्लीफाई करिएगा तो हमें लास्ट में ऐसा मिलेगा कि V indirectly proportional to the N और indirectly proportional to the R। जो वेलोसिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वन बाई एन के और वन बाई आर के। ठीक है, ये हमारा हो गया यहाँ तक का हमारा जो था हमने इम्पोर्टेंट पॉइंट्स देखे। तो फ्रेंड्स यहाँ तक हमने जो है क्वांटम नंबर का फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया है, principal quantum number. I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो मुझसे पूछ लें। और इसका अगला पार्ट जो है वो एजीम्यूथल है, ये मैग्नेटिक है, स्पिन है, ये सब हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।